Hare Krishna. आज हम आपको श्री देवानंद पंडित के विषय में बताएंगे। श्री चैतन्य लीला के समय कुलिन में वास करते हुए श्रीदेवानंद पंडित ने श्रीमद् भागवतम का व्यवसायिक पाठ किया, जो मायावाद दर्शन से कलुषित था। एक दिन श्रीवास पंडित ने उनकी भगवत कथा का श्रवण किया। वे क्रदन करने लगे तथा धरती पर गिर पड़े। इस प्रकार के प्रदर्शन से क्षुब्ध होकर देवानंद के मूर्ख शिष्यों ने श्रीवास को उस सभा से बाहर निकाल दिया। अपने शिष्यों के इस दुर्व्यवहार का मुख अवलोकन कर देवानंद ने मत्तहाथी अपराध किया, अर्थात भगवान चैतन्य के एक शुद्ध भक्त की निंदा का अपराध। कालांतर में श्री गौर राय के एक अंतरंग भक्त वारकेश्वर पंडित की कृपा द्वारा देवानंद श्री चैतन्य की दिव्यता को समझे और उनके शरणागत हो गए। भगवान ने उनका अपराध क्षमा कर दिया तथा उन्हें भक्ति का वरदान दिया। वे कृष्ण लीला में भगुरी मुनि के रूप में सेवारत हैं। धन्यवाद। Hare Krishna.